आज हम बनाएंगे बहुत ही सॉफ्ट sooji cake, वो भी डायरेक्ट saucepan में। ना किसी मोल्ड का यूज़ करेंगे, ना ओवन का, ना कुकर, ना कढ़ाई का। और इसे बनाना बहुत आसान है। और इसे बनाते वक्त जो भी गलतियां मुझसे हुई हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी ताकि आपका केक भी बहुत अच्छा बने। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। सबसे पहले मिक्सर जार में डालेंगे एक कप सूजी। ये 250 एम एल का मेजरिंग कप है। अगर आपके पास इस तरह का कप नहीं है तो आप एक कटोरी सेट कर लें और उसी से सारा मेजरमेंट लें। अब आधा कप चीनी ऐड करेंगे। ये साबुत चीनी है, चीनी का पाउडर नहीं है क्योंकि हमने इसे ग्राइंड करना है। अब तीन से चार इलायची खोल के डाल देंगे फ्लेवर के लिए। आप इसकी जगह बैटर में बाद में वनीला एसेंस भी ऐड कर सकते हैं। दो मिनट तक अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे क्योंकि ये सूजी का केक है तो सूजी को थोड़ा सा ग्राइंड करना ज़रूरी होता है, अदरवाइज़ क्या होता है केक बहुत ही बिखरा बिखरा सा बनता है। ये देखिए इस तरह का थोड़ा सा पाउडर फॉर्म में कर लिया, बहुत ज़्यादा पाउडर नहीं है, ये बहुत स्मूथ पाउडर नहीं बना है इसका। अब इसमें डालेंगे one fourth cup refined oil. Oil की जगह हम इसमें बटर, घी या मलाई भी ऐड कर सकते हैं, बट सर्दियों में वो केक ठंडा होने के बाद थोड़ा सा हार्ड हो जाता है। अब इसमें आधा कप हम डालेंगे ताज़ा दही। दही डालने से केक बहुत ही सॉफ्ट बनता है। आधा कप ही दूध डालेंगे। ये भी रूम टेम्परेचर पे है, बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं है, बहुत गर्म भी नहीं है। अब लिड से कवर करके सारी चीज़ों को अच्छे से ब्लेंड करके एक स्मूथ सा बैटर बना लेंगे। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ। एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो पहले एक बोल ले लेते हैं। ये देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए इस बैटर की। ये हमने सारा बैटर ट्रांसफ़र कर लिया। मैं आपको स्पून से दिखाती हूँ कि अभी ये बैटर थोड़ा सा आपको इस तरह का दिखेगा, बट अभी हम इसे 20 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ेंगे। तो सूजी थोड़ा सा फूलती है तो रेस्ट पे छोड़ना ज़रूरी है, तो इसे लिड से कवर कर देते हैं। तब तक हम क्या करेंगे, पैन को रेडी कर लेंगे। तो ये मैंने एक स्टील का पैन लिया है, इसे अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। जब भी आप किसी पैन में केक बनाना चाहते हैं तो बिल्कुल ध्यान रखें कि उसका बेस थोड़ा सा हैवी होना चाहिए। अब एक बटर पेपर लगा लेंगे। बटर पेपर लगाने से क्या होता है, केक नीचे से थोड़ा सा डार्क नहीं होता है और इजीली डीमोल्ड भी हो जाता है। तो इसे भी अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। अब हम बैटर को चेक कर लेते हैं। 20 मिनट हो चुके हैं। ये देखिए सूजी थोड़ा सा फूल चुकी है और बैटर गाढ़ा हो गया है।
तो अब इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए मैंने ये आधा कप दूध लिया है। सिर्फ एक टेबलस्पून हम दूध डालेंगे इसमें और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो दूध आपको कम या ज़्यादा लग सकता है, डिपेंड करता है सूजी की कंसिस्टेंसी पर। तो बैटर बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए और पतला भी नहीं होना चाहिए। बहुत ज़्यादा गाढ़ा होगा तो केक थोड़ा हार्ड बनेगा और बहुत ही पतला होगा तो क्या होगा, केक को बेक होने में बहुत टाइम लग जाएगा। तो ये मैंने ये जो आधा कप दूध लिया था, इसमें से सिर्फ मैंने एक टेबलस्पून ही दूध यूज़ किया। और ये देखिए, इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल रिबन जैसी होनी चाहिए। तो ये दूध बच गया है, इसे साइड में रख देते हैं। अब इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच टूटी फ्रूटी। इसमें हाफ टी स्पून आटा डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। सारी टूटी फ्रूटी को इसमें कोट कर देंगे ताकि जब हम इस केक के बैटर में ऐड करें ना तो वो नीचे बेस में जाके ना बैठ जाए, तले में जाके बैठ जाती है। तो इस तरह से क्या होगा, पूरे केक में इवनली स्प्रेड हो जाएगी। अच्छा, टूटी फ्रूटी की जगह आप बादाम काजू भी ऐड कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप टूटी फ्रूटी ही ऐड करें, बट थोड़ी सी देखने में ये केक कलरफुल लगती है और बच्चों को अच्छी लगती है, इसलिए मैं इसमें टूटी फ्रूटी ऐड करती हूँ। इसे भी मिक्स कर लिया। अब हम इस केक में डालेंगे इनो। तो ये मैंने रेगुलर वाला ब्लू इनो लिया है, आप इसकी जगह शैशे भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें सिर्फ हम वन टीस्पून इनो का ऐड करेंगे। आज हम इसे बिना बेकिंग पाउडर और बिना soda के बना रहे हैं। तो ये वन टीस्पून इसमें निकाल लेते हैं और इसे ऐड कर देते हैं। थोड़ा सा ऊपर से दूध ऐड करेंगे ताकि ये इनो थोड़ा सा एक्टिवेट हो जाए और इसे जल्दी से मिक्स कर देंगे। और इनो डालने के बाद हमें इसे जल्दी से पैन में ट्रांसफ़र करके बेक होने के लिए रखना होता है, नहीं तो इसका रिएक्शन सारा ख़त्म हो जाता है, अच्छे से फूलता नहीं है केक। तो ये पैन ले लेते हैं जिसमें हम आज बेक करने वाले हैं। तो ये सारा बैटर इसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये सारा बैटर मैंने इसमें ट्रांसफ़र कर लिया। अब जो थोड़ी सी टूटी फ्रूटी हमने बचाई थी वो ऊपर से इसे सजा देंगे ताकि ये देखने में ऊपर से भी अच्छा लगे। आप इसकी जगह बादाम, काजू या पिस्ता भी ऊपर से इस तरह से डाल सकते हैं। इस तरह देखने में ये बहुत सुंदर लगता है। अब हम एक तवे को मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए प्री हीट कर लेंगे। तो इसे थोड़ा सा टैप कर लेते हैं और अच्छे से लिड से कवर कर लेते हैं।
अब इसे हम रख देंगे एक गरम तवे पर। डायरेक्ट अगर हम हीट पे रखेंगे तो नीचे से ये जल सकता है और प्लेट में से एयर पास ना हो तो थोड़ा सा वेट रख देंगे ऊपर। अब इसे लो टू मीडियम फ्लेम के बीच में हमने 50 टू 60 मिनट्स तक बेक करना है। अब ये देखिए 65 मिनट्स हो चुके हैं। एक बार चेक कर लेते हैं। मैंने इसे 50 मिनट्स के बाद चेक किया था तो बैटर थोड़ा सा गीला था तो मैंने थोड़ी सी फ्लेम मीडियम कर दी। अब एक नाइफ़ इस तरह से बीच में इंसर्ट करके देखेंगे। ये देखिए नाइफ़ बिल्कुल क्लीन है, इसमें कोई भी बैटर चिपका हुआ नहीं है। ये देखिए केक बिल्कुल अच्छे से बेक हो चुका है। तो इसे नीचे उतार कर ठंडा कर लेते हैं। तो इसे एक नैपकिन से कवर कर देते हैं ताकि ऊपर से ये ड्राई ना हो। काफ़ी देर हो चुकी है तो ये ठंडा हो चुका है, तो अब हम इसे डिमोल्ड कर लेते हैं। ये देखिए अच्छे से ठंडा हो चुका है। गरम केक को कभी भी डिमोल्ड करेंगे ना तो वो पूरा टूट जाएगा। एक नाइफ़ की हेल्प से पहले हम क्या करेंगे, इस तरह से इसकी साइड्स क्लीन कर लेंगे। एजिस को इस तरह से क्लीन करने से क्या होता है, ये इजीली डिमोल्ड हो जाता है। ये देखिए, ये देखिए इस तरह से ये हमने इसकी एजेस क्लीन कर ली। अब हम एक प्लेट लेंगे और उसमें इसे डिमोल्ड कर लेंगे। तो एक प्लेट लगाएंगे और इस तरह से फ्लिप करेंगे पैन को, थोड़ा सा टैप करेंगे। ये देखिए ये इजीली डिमोल्ड हो जाता है। बट क्या हुआ कि नीचे से इसका बेस थो, थोड़ा सा जल गया है, थोड़ा सा डार्क हो गया है। पहले इसकी स्लाइसेस कर लेते हैं, फिर मैं आपको बताती हूँ कि इसे बेक करते वक्त मुझसे क्या गलतियाँ हुई हैं। मैंने इसे फ़र्स्ट टाइम बेक किया है saucepan में, तो मैंने क्या किया, फ्लेम बहुत ही लो रखी। आप ऐसा ना करें, फ्लेम लो से थोड़ी सी ज़्यादा रखनी है। तो 50 मिनट्स के बाद भी जब ये बेक नहीं हुआ तो मैंने फ्लेम को मीडियम कर दिया। उस वजह से क्या हुआ कि केक नीचे से थोड़ा सा हल्का सा डार्क हो गया। ये देखिए थोड़ा सा जल गया है। मैं आपको एक स्लाइस निकाल के दिखाती हूँ। केक तो बहुत ही बढ़िया बना है। ये देखिए कितनी बढ़िया इसमें जाली आई है। ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है। मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ। ये देखिए केक तो बहुत ही बढ़िया बना है, बट जो गलतियाँ मैंने इसे बेक करते वक्त की हैं वो आप ना करें, इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। केक को बेक करते वक्त फ्लेम थोड़ी सी लो से ज़्यादा रखनी है और जो पैन लेना है उसका बेस थोड़ा सा भारी होना चाहिए, हैवी बॉटम पैन लेना है ताकि हमारा केक नीचे से ना जले। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में एक और बढ़िया सी रेसिपी के साथ। Thanks for watching.